सब्सक्राइब करें YouTube channel Exam Tricky को और बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।
नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कनौजिया स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Exam Tricky में। इस वीडियो में हम बात करेंगे अल्फ़ाबेट सी के महत्वपूर्ण फुल फॉर्म्स पर, यानी कि आपका जो अल्फ़ाबेट ए है और अल्फ़ाबेट बी है, इसकी वीडियोस अपलोड की जा चुकी हैं। लगभग दोनों वीडियोस में आपको 50 से 60 प्लस आपको फुल फॉर्म्स देखने को मिलेंगे और Most Important Full Forms हैं। अगर आपने उन वीडियोस को अभी तक नहीं देखा है तो हम उन वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहां से आप वीडियोस देख लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो जो कि है अल्फ़ाबेट सी से। तो जो सबसे पहला आपका फुल फॉर्म है सी बी ए, यानी कि करिकुलम बेस्ड असेसमेंट। आगे देखते हैं दूसरा आपका सी ए यानी कि क्रोनोलॉजिकल एज। आ, ये क्या होती है, इसका हिंदी में अगर हम बात करते हैं तो ये होती है तैथिक आयु, यानी कि इसको हम बोल सकते हैं वास्तविक आयु। तो जब ये आईक्यू निकाला जाता है, यानी कि जब आईक्यू का जो फॉर्मूला होता है आईक्यू बराबर एम ए अपान सी ए गुणा हंड्रेड हंड्रेड। तो यहाँ पर क्या होता है, यानी कि मेंटल आयु, यानी कि जो आपकी मेंटल एज होती है, मानसिक आयु, नीचे होता है आपका क्रोनोलॉजिकल आयु, इसको हम तैथिक आयु या वास्तविक आयु बोलते हैं, गुणे सौ। ये काफ़ी बार पेपर में पूछा जा चुका है, तो आप लोग इसको भी याद रख कर लीजिएगा। आगे देखते हैं सीपी यानी कि सेरेब्रल पाल्सी। ये दोस्तों एक नंबर में तो काफ़ी बार पूछा जा चुका है। साथ ही साथ जो इसका सीपी क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, भाग क्या, मतलब सीपी फुल डिटेल पाँच से दस नंबर में भी आपको देखने को मिलती है। तो अगर आप इस वीडियो को देखना चाहते हैं सीपी को, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक आपको मिल जाएगा, वो आप देख लीजिएगा। आगे देखते हैं सी ए पी यानी कि करिकुलर एक्शन प्लान। आगे देखते हैं C B R community based rehabilitation. आगे देखते हैं सी आर सी यानी कि कंपोसाइट रीजनल सेंटर। आगे देखते हैं C E C council for exceptional children. आगे देखते हैं C W D children with disabilities. और दोस्तों अगर आप एक या दो नंबर के जो क्वेश्चंस आते हैं पेपर में उनको आप देखना चाहते हैं तो उनकी भी वीडियोस काफ़ी अपलोड की जा चुकी हैं, तो उनका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा इस वीडियो की, तो वहाँ से आप उन वीडियोस को भी देख लीजिएगा अगर आप चाहते हैं देखना। आगे देखते हैं सी डब्ल्यू एस एन यानी कि चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स। आगे देखते हैं C A B E Central advisory board of education. तो Most Important है दोस्तों, देख लेते हैं इसमें इंपॉर्टेंट आपकी कौन कौन सी थी। सीपी आपकी इंपॉर्टेंट थी, सीएपी ये भी इंपॉर्टेंट थी। यहाँ पर आप Most Important लगा लीजिएगा सीआरसी पर और कम्युनिटी बेस्ड Rehablitation पर, सीबीआर पर Most Important लगा लीजिएगा, काफ़ी बार पेपर में पूछा जा चुका है और संभावनाएं भी बनी रहती हैं। आगे देखते हैं सीआरई यानी कि कॉन्टिन्यूअस Rehablitation एजुकेशन। अब देखते हैं सीबीसी कम्युनिटी बेस्ड करिकुलम। आगे देखते हैं सीआरटी। दोस्तों सीआरटी और एक होता है एनआरटी यानी कि नॉर्म रेफरेंस टेस्ट और सीआरटी यानी कि क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट। तो ये पेपर में काफ़ी बार पूछा जा चुका है, गैर मालित परीक्षण और मालित परीक्षण। तो ये आपका पाँच नंबर में भी, लॉन्ग में भी गैर मालित परीक्षण और मालित परीक्षण को पूछा जाता है, तो आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। आगे देखते हैं सी ए पी डी यानी कि सेंट्रल ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर। आगे देखते हैं C C E continuous and comprehensive evaluation, most important यहाँ पे लगाइएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगाइएगा, काफ़ी बार पेपर पूछा गया है। आगे देखते हैं सी डी यानी कि कम्युनिकेशन डिसऑर्डर। आगे देखते हैं सी ए पी टी ए यानी कि child abuse prevention and treatment act, C A P T A यानी कि child abuse prevention and treatment act. आगे देखते हैं C I C complete in the canal, important लगा लीजिएगा यहां पर। आगे देखते हैं सी एस आर यानी कि conducting stimulus response, conditioning stimulus response. तो ये भी आप लोग एक तरीके से लगा लीजिएगा, Most Important यहाँ पर जो आपका कंडीशनिंग स्टिमुलस रिस्पॉन्स होता है सी आर सी। आगे देखते हैं सी ए आर टी यानी कि चाइल्डहुड ऑटिज्म रेटिंग स्केल। आगे देखते हैं C D cognitive delay, most important लगा लीजिएगा यहाँ पर। C M classroom management, C P clinical physiology. आगे देखते हैं सी एल यानी कि कोऑपरेटिव लर्निंग, यहाँ पर भी इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। आगे देखते हैं सी एच सी यानी कि community health centre, C H L conductive hearing loss, ये Most Important लगा लीजिएगा यहाँ पर। आगे देखते हैं सी एन एस यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम, यहाँ पर भी आप इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। C O D A children of deaf adult.
आगे देखते हैं सी डब्ल्यू एच आई, तो चिल्ड्रन विद हियरिंग इम्पेयरमेंट कभी कभार होता है सी डब्ल्यू वी आई करके आ जाता है या सी डब्ल्यू आई डी करके आ जाता है। तो वी आई का Full Form, I D का Full Form यानी कि विजुअल इम्पेयरमेंट, आई डी का Full Form आपका Intellectualdisability। तो इस प्रकार से सी डब्ल्यू के आगे ये दो तीन चीज़ें लग के आ जाती हैं। आगे देखते हैं C B M, curriculum based measurement. तो दोस्तों इतने आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सी लेटर के थे, यानी कि सी अल्फ़ाबेट के आपके जो Most Important Full Forms थे, तो आपने ये देखे। और जितने भी फुल फॉर्म्स हैं लगभग पेपर में आए हुए हैं और आने की जिनकी संभावनाएं भी बनी रहती है, क्योंकि हर बार हर सेशन में एक दो ऐसे फुल फॉर्म्स वो डालते हैं जो कभी नहीं दिए जाते हैं। तो ये मान के चलिए महत्वपूर्ण सारे थे आपके। और अगर आपने ए और बी की वीडियोस अभी तक नहीं देखी, यानी कि अल्फ़ाबेट ए और बी की वीडियोस नहीं देखी हैं, तो उनका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, मैंने आपको ये बात पहले ही बताई है, तो आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।